दोस्तों, हर Laser Printer में कुछ इस जैसे एक चिप आपको कार्ट्रिज में देखने को मिल जाता है। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि ये जो चिप है ये काम करना बंद कर देता है या फिर डैमेज हो जाता है। दोस्तों ऐसे में आप सोचते हैं कि एक न्यू कार्ट्रिज खरीदे जहाँ पर न्यू आपको चिप देखने को मिल जाता है। दोस्तों उसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है यहाँ पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में कुछ ऐसा ट्रिक आपको दिखाने वाला हूँ जिससे आप आपके printer को chipless बना सकते हैं। मतलब ये जो चिप है कार्ट्रिज में जो चिप देखने को मिलता है इसको आपको कर देना है बाय बाय। तो कैसे करते हैं printer को chipless? तो इसके लिए inkchip नाम का एक कंपनी है जिसके मदद से आप बहुत ही आसानी से आपके printer को chipless बना सकते हैं। आपको यहाँ पर विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम वाला एक पीसी चाहिए, उसके साथ साथ आपको यहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन की भी ज़रूरत होगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको यूएसबी केबल से आपके printer को आपके पीसी से कनेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पर आप वाईफाई डायरेक्ट यहाँ पर जो वाईफाई से आप यहाँ पर कनेक्ट ना करें, आपके printer को आप यहाँ पर यूएसबी केबल से कनेक्ट करें। दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पर inkchip का ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर inkchipnet इस वेबसाइट पर आपको आना है। दोस्तों ये है inkchip का ऑफिशियल वेबसाइट। दोस्तों अभी यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ लेज़र का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको यहाँ पर लेज़र पर क्लिक करना है। तो लेज़र पर क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हैं कुछ ऐसा पेज आएगा। दोस्तों यहाँ से आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। inkchip का एक सॉफ्टवेयर है जिसको आपको यहाँ पर डाउनलोड करना पड़ेगा। ये जो सॉफ्टवेयर है आपकी जो सिस्टम को रिकॉग्नाइज करेगा। दोस्तों सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने के लिए नीचे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा लैंग्वेज का ऑप्शन। आप जिस लैंग्वेज पे आपके सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना चाहते हैं उस लैंग्वेज पे आपके सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इंग्लिश पर क्लिक करके सॉफ्टवेयर को इंग्लिश में डाउनलोड कर लेता हूँ। दोस्तों अभी जो सॉफ्टवेयर को रन करने से पहले आपके जो printer को यहाँ पर टर्न ऑन कर देना है और उसके साथ साथ आपके यूएसबी केबल से आपके पीसी से कनेक्ट कर लेना है और आपका printer का ड्राइवर जो है आपके पीसी पर इंस्टॉल होना चाहिए। और इसके बाद दोस्तों जो है आपको inkchip का जो सॉफ्टवेयर है इसको रन करना है। तो रन करते ही आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा। तो यहाँ पर बताया जाएगा कि आपका जो printer है यहाँ पर रिकॉग्नाइज होगा। तो यहाँ पर आपको सिंपल से नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पर क्लिक करते ही आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो है एक नया पेज पर आ चुका है। तो आपको यहाँ पर कॉपी और बाय का ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर inkchip के लिए एक जो यहाँ पर कुछ फीस आपको यहाँ पर देना है। दोस्तों इसके लिए आप यहाँ पर बाय पर क्लिक करना है। तो बाय पर क्लिक करते ही आपके जो है ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। अगर आपके बाय पर क्लिक करते हो ब्राउज़र ओपन नहीं होता है तो आप यहाँ पर जो है कॉपी पर क्लिक करें। तो कॉपी पर क्लिक करने से क्या होगा, आपके जो यहाँ पर एक लिंक कॉपी हो जाएगा, उसको आपको ब्राउज़र पर जाके पेस्ट करना है। दोस्तों यहाँ पर मैं बाय पर क्लिक कर देता हूँ। तो बाय पर क्लिक करते ही यहाँ पर ब्राउज़र ओपन हो चुका है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से एक पेज आए हैं। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड पर प्रिंटर्स का कुछ डिटेल्स है और राइट साइड पर यहाँ पर बाय का ऑप्शन है। तो आपको यहाँ पर छोटा सा एक अमाउंट जो है पेमेंट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आप यहाँ पर बाय पर क्लिक कर देना। तो बाय पर क्लिक करते ही आप लोग देखा पर देख सकते हैं कि नया एक पेज बढ़ा चुके हैं।
तो यहाँ पर फिर से आपको प्रिंटर्स का डिटेल्स देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर राइट साइड पर आप लोग देख सकते हैं प्रोसीड टू चेकआउट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पर प्रोसीड टू चेकआउट का ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो प्रोसीड पर चेकआउट का ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर नया जो पेमेंट का जो पेज है यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर नाम, फ़ोन नंबर, यहाँ पर मेल आईडी आपको फिल करना है। तो दोस्तों यहाँ पर मेल आईडी को आप सही से फिल करें क्योंकि आपके मेल आईडी पर एक फ़ाइल आएगा। बट यहाँ पर आप कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, तो कार्ड से आप यहाँ पर पेमेंट कर दीजिएगा। तो पेमेंट कंप्लीट होने के बाद आपको एक मेल आएगा जिस पर एक जिप फाइल रहेगा। तो आप लोग देख सकते हैं कुछ ऐसा एक मेल आएगा जिस पर आपको एक जिप फाइल मिलेगा। तो आप जिप फाइल को डाउनलोड कर लीजिएगा। जिप फाइल को डाउनलोड करके आप यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लीजिएगा। तो इसके बाद आपको आपके printer को टर्न ऑन कर लेना है। तो टर्न ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर पावर की प्रेस करके आपके जो है printer को यहाँ पर बंद कर देना है। तो बंद करने के एक मिनट बाद आपको यहाँ पर cancel button and power button एक साथ प्रेस एंड होल्ड करना है। तो होल्ड करने के बाद आपको यहाँ पर पिक्चर मोड ऑन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर फिर से एक बार जो है कैंसिल बटन क्लिक करना है। तो इसके बाद printer पर वेट इमेज का ऑप्शन आ जाएगा। तो अभी दोस्तों आपको जो है वो जो जिप फाइल को यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको इस फाइल को ओपन करना है। तो ओपन करने के बाद आपको कुछ इस जैसे एक फाइल देखने को मिलेगा। इस फाइल को उठा के आपको U S B P R N S two file के ऊपर यहाँ पर छोड़ देना है। तो छोड़ते ही इस जैसे परसेंटेज शो होना शुरू हो जाएगा, मतलब ये जो सॉफ्टवेयर है, ये जो जिप फाइल है इंस्टॉल होना यहाँ पर शुरू हो जाएगा। दोस्तों ऐसे हंड्रेड परसेंटेज chipless हो जाएगा। तो इसके बाद आपके printer से आपके कार्ट्रिज को निकालना है। उसके बाद आप यहाँ पर चाहे तो आपके जो कार्ट्रिज पर जो चिप है इसको आप निकाल सकते हैं। यहाँ पर इसके ऊपर आप किसी भी तरह का टेप लगा के आप फिर से जो printer पर इंसर्ट कर दीजिए। दोस्तों आपके जो printer है वो तो chipless हो चुका है, लेकिन आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके printer को फर्मवेयर को कभी अपडेट नहीं करना है। आपके printer को किसी भी तरह का जो अपडेट है ऑनलाइन से वो अपडेट नहीं करना है। तो अपडेट अगर करेंगे तो ये जो सारे जो चीज़ें आपने करे सब बाय डिफ़ॉल्ट में चला जाएगा। तो आप वहाँ से जो है इसको दोबारा आपको ये जो सारा प्रोसेस करना पड़ेगा। दोस्तों ये, ये आप ध्यान रखिए कि ये जो सारे प्रोसेस करने के बाद आपके printer को आप कभी अपडेट ना करें। अगर आपके सामने पेमेंट पेज पर कुछ इस तरह से पेज आता है तो आप समझिए कि आपके जो printer है यहाँ पर रिकॉग्नाइज नहीं हुआ है, आप ये जो प्रोसेस दोबारा करिए। अगर आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आता है तो आप समझिए कि आपके जो printer है अभी भी जो है अवेलेबल नहीं है ये जो chipless printer के लिए। तो आप यहाँ पर आपके जो डिटेल्स है, नेम, यहाँ पर फ़ोन नंबर और यहाँ पर ईमेल एड्रेस आप यहाँ पर सेंड कर दीजिए। थोड़ी देर बाद inkchip का जो टीम है आपसे कांटेक्ट करेगा, आप वहाँ से जो है आपके printer को chipless बना सकते हैं। दोस्तों ऐसे ही आपके printer को आप हंड्रेड परसेंट chipless बना सकते हैं। दोस्तों ऐसे ही और भी वीडियोस पाने के लिए आप नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और inkchip dot net website को विजिट करना मत भूलिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।